दोस्तों, आज हम कठिन शब्दों के अर्थ सीखेंगे। कठिन शब्दों के अर्थ पता होने से किसी भी बात का मतलब यानी कि अर्थ आसानी से समझ में आ जाता है कि कोई बात क्यों कही जा रही है, कहाँ कही जा रही है। पुस्तक पढ़ते समय भी कठिन शब्दों को समझना ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला शब्द है संचयन। संचयन का अर्थ होता है संचय करने की प्रक्रिया, अर्थात एकत्र करने की प्रक्रिया या भाव। जमा होना, इकट्ठा होना, ये भी इसके अर्थ होते हैं। मतलब संचयन कर रहे हैं आप, धन का संचयन कर रहे हैं, मतलब धन इकट्ठा कर रहे हैं। सहयोजित। सहयोजित का अर्थ होता है सहायतार्थ मिलाया गया या जोड़ा हुआ, मतलब किसी की सहायता के लिए कुछ मिलाया जाता है, सहयोजित। सार्थक। सार्थक का अर्थ होता है जिसका कुछ अर्थ हो। जन केंद्रित। जन केंद्रित का अर्थ होता है जनता के अनुसार। अगला शब्द है समेकित। समेकित का अर्थ होता है एकीकृत। समुदाय बहुत ही कॉमन शब्द है, सुनने में आता है समुदाय। समुदाय का अर्थ होता है समूह, झुंड, किसी समाज, वर्ग, जाति, बिरादरी के लोगों का समूह जो होता है वो समुदाय कहलाता है। मुद्रित। मुद्रित का अर्थ होता है छापा हुआ या मुहर किया हुआ। पद्धति, एक विशेष प्रकार का कोई तरीका होता है जिसको हम पद्धति कहते हैं। प्रणाली, रिवाज, रीति, तरीका, ये पद्धति के ही अर्थ हैं। ढंग, शैली, पद्धति के सभी अर्थ हैं। संबल। संबल का अर्थ होता है सहारा या सहायक वस्तु। वनस्पतिक। वनस्पतिक का अर्थ होता है जमीन से उगने वाले पेड़ पौधे, लताएं आदि। अभिनव। अभिनव का अर्थ है बिल्कुल नया, आधुनिक ढंग का। श्राव। श्राव का अर्थ होता है टपकना, क्षरण, बहाव। प्रकोप। प्रकोप का अर्थ होता है बहुत अधिक क्रोध का भाव, शरीर के वात, पित्त आदि में विकार होना जिससे रोग होते हैं। निर्वहन। निर्वहन का अर्थ होता है निभाना। इसको हम दोनों तरह लिख सकते हैं, निभाना और निभाना। कोई बात निभाते हैं, निर्वहन करते हैं। संस्करण। संस्करण का अर्थ होता है शुद्ध करना, ठीक करना, दुरुस्त करना। पुस्तकों आदि की एक तरह की एक बार में होने वाली छपाई वो संस्करण कहलाती है। पाबंद। पाबंद का अर्थ होता है किसी नियम, वचन, समय आदि का पूर्ण रूप से पालन करने वाला या मानने वाला। जैसे हम कहते हैं समय का बहुत पाबंद है, मतलब बहुत पंक्चुअल है, समय से काम करने वाला व्यक्ति है।
उपयुक्त। उपयुक्त का अर्थ होता है योग्य, उचित। उन्नयन। उन्नयन का अर्थ होता है ऊपर की ओर ले जाना या उठाना, उन्नति की ओर ले जाना उन्नयन होता है। दूषित। दूषित का अर्थ होता है गंदा। अगला शब्द है स्वेच्छा। स्वेच्छा का अर्थ होता है अपनी मर्जी से। आशा है ये कठिन शब्द आपको अच्छी तरह समझ में आए होंगे और इनके अर्थ भी समझ में आ गए होंगे। लिखते या पढ़ते समय जब भी आप इन शब्दों को देखेंगे, इनका अर्थ आसानी से समझ जाएंगे। देखते रहिए logic touch. धन्यवाद।